नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चेनल बायलोजी सोलुशन बर कूपोशन की हम बात कर रहे थे जिनमें से हमने विटामिन कूपोशन की बात कर ली थी आज हम बात करने जा रहे हैं प्रोटीन कूपोशन की जिन में से हम बात करेंगे प्रोटीन कूपोशन किन कार्मों से होता है और इसके क्या प्रभाव होती है सबसे पहले हम देखते हैं प्रोटीन कूपोशन के कार्म देखिए सबसे पहला कारण है गरीबी की कान लोग भोजन में प्रयाप मात्रा में प्रोटीन समिलित नहीं कर पा रहे हैं गरीब जो लोग होते हैं या गरीबी की वज़य से प्रयाप मात्रा में भोजन नहीं होता है और जब पर्याप मात्रा में भोजन नहीं होता है तो उनको प्रोटिन की भी प्रोटिन की प्रोटिन की आपसकता रहती है जदी गरवावस्ता के दुराण माता प्रयाप प्रोटिन से डाइट नहीं लेती है तो माता के साथ-साथ उसमें पर लहे गर्भ को भी प्रोटीन हो परशन हो जाता है इसलिए करभा आवस्ता में माता को प्रोटीन से रिच डाइट लेनी जीए next है किसर आवस्ता में सरीर के विकास के लिए जैसा कि आप जानते हैं किसर आवस्ता सारीवी कोामांसिक दोनों की विकास की उम्र गही जाती है इन दनों सरीर अपने विकास की और अकरसर होता है और पोशन की बहुत ही ज़्यादा आसकता होती है इंदे में येती प्रोटीन की मात्रा नहीं मिलती है तो वह प्रोटीन कूपोशित हो जाते हैं और इनहें हम क्या कहते हैं प्रोटीन कूपोशन के क्या प्रभाव होते हैं प्रोटीन कूपोशन से जो रोग होते हैं वो दो रोग हैं एक है क्वाश्योर के ओर, दूसरा लोग है मेरिसमस रोग, क्वाश्योर के ओर समय थे एक सी पाल साल तक की बच्चों में होता है, इसके जो लक्षण है बच्चे में पेड का फूल जाता है, आपने देखा होगा कई छोटे बच्चे होते हैं, जिनका पेड बढ़ा होता है, लेकिन उपर और नीचे वाला शरीर का जो हिसा है वो दुबला होता है उनको क्वेशियर को रोग होता है भूख नहीं लगती चिर्चिटापन होता है त्वचा पीली शुष्क काली धबेदार होकर फटने लगती है और दूसरा जो रोग है वो है मेरिसमस रोग, मेरिसमस रोग क्या है? यह क्वेशियर क्योर और मेरिसमस रोग में सामनाते अंतर यही है कि क्वेशियर क्योर रोग है केवल प्रोटीन की कमी की वज़े से होता है सरीर सूकर दुबल हो दाता है और आंखें कान्ती हिन हो जाती है सामल देन दोनों रोगों का अफजार यही है कि बच्चों को प्रोटीन युक्त या प्रोटीन रिच्च डाइक दनी चीए या प्रोटीन युक्त बोजन बच्चों को करवना चाहिए ताकि ये इन रोगों से या प्रोटीन रिच्च करते हैं खनीज रिच्च की सरीर संसारें के लिए खनीज लवन महत्पुन होते हैं कई फिजियोलोजिकल एक्टिवडिज के लिए खनीज लवन यानकी मेनल्स जम्यदार होते हैं कुछ यहाँ पर इस टेवर में दर्साय गई हैं एक एकर के हम इनके बारे में पढ़ेंगे की इनके प्रमुख स्त्रोट कौन से हैं और इनके मुख्यकारिय क्या है सबसे कुले हम बात करते हैं सोडियम खनीज लवन की जिसका मुख्यस रोता है सामाने नमक मचली मास अंडे और दूथ जो हम सामाने नमक खाते हैं उसमें सोडियम की मातरा पाई जाती हैं जैसा कि आप जानते हैं सामाने नमक का सामाने शूत्र होता है एने सीयल तो यहां पर आप देखिए एने सीयल के साबसे इसमें क्या पाई जा रहा है सोडियम पाई जा रहा है वह मचली में मास वह अंडो में वैदूथ में भी सोडियम की मातरा पाई जाती है सोडियम का परमुक कारे क्या होता है? सोडियम का परमुक कारे होता है मास्पेसी, संकुचन, तंत्री की आवेक, संसरन, सरीर, विदुद, अबगटन, संतुलन करना आप जब आगे higher classes में जाएंगे और biology के बारे में पढ़ेंगे तो इसमें आप देखेंगे कि जो कोशिका के अंदर कोई चीजें आ रही हैं, अंदर की तरह बाहर जा रही हैं, पारग में हो रही है, कोशिका अर्थ पारग में जिली होती हैं, तो उसमें sodium किस प्रकार अपनी मेहतापुण भूमिका निपाता हैं, तो इसका यहाँ पर यहाँ प्रमुक कार्य होता है, दूसरा जो हमारे लिए खरीज लगण हैं, वो है potassium, potassium सभी खादे बदातों में लगबग पाया जाता हैं, और इसका भी लगबग वही कार्य रहता हैं, जो की sodium का रहता है, मास्पे calcium, calcium समाने डूद, अंडे, वहरी सब्जियों में पाया जाता है, विटामिन D के साथ हड़ियां और दावतों को मदबूती प्रदान करता है, आपको याद होगा, जब हम विटामिन कूपूशन के बारे में पढ़ रहे थी, तब हमने विटामिन D के बारे पढ़ा था, तब हड़ियां के दान्तों को मदबूत करता है, क्योंकि आप दानते हैं कि हमारा हड़ियां और हमारे दान्त किससे मिलके बने होते हैं, कैल्सियम से मिलके बने होते हैं, जब हम कैल्सियम को अहा के रूप मे लेते हैं, तो लिश्ची तोर पर ये हमारी हड़ियों और दान्तों को मद्न करता है और फास्पोर्स कि क्या कासियत है यह केल्शियम के साथ मिल करके हमारे हड़ियों वद ऒबूत करता है केल्शियम के साथ यह भी कर लिता है उसके बाद अगली जो खनीजलमण है वह है लो सब्जी थे अंदे मास रखता रागी भगांता है इसको कां होता है रुदीर में हीमोगलोबिन का रिवभार्ण करना जानते हैं रुदीर में इस विशे स्फडलकार की प्रोटीन जाती Chelsea इसको हिमोग्लूबिन करते हैं उस हिमोग्लूबिन का निर्माण करने के लिए लोग तो बहुत ही आफशक खनीज लवड हैं अगला है आयोडिन नमक में समूंदरी भोजन हरे पते वाली सब्जियां लवड जलिय मच्छी जामूर में पाया जाता है आयोडिन क्या का रहे होता है पर मुद थायरेक्षिन हर्मोन का निर्माण करना हमारे शरी में थायरेक्षिन हर्मोन का निर्माण होता है और थायरेक्षिन हर्मोन की हिदी कमी हो जाते हैं तो आप जाते हैं बच्चों में गलगन या बड़ों में भी गलगन जिसी गवेटर् तो आयोडीन थायोक्षिन हर्मोन का नमान करता है आपने देखा होगा हम आयोडीन की मात्रा साजार नमक के साथ लेते हैं आप जब देखते होंगे कि नमक आयोडीन युक टाटा साल या आयोडीन दूसरा साल जो भी हो उसमें किसकी मात्रा होती है आयोडिन की मात्रा होती है आयोडिन थार्योक्षिन हार्मोन का नमान करता है और यह थार्योक्षिन हार्मोन में गलगल भ्लोक से बचाता है